जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका target Biology में। मैं Ashish Kumar Gautam आपका स्वागत करता हूं। आज मैं फिर आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लेकर आया हूं। तो आइए क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं और आप जितने क्वेश्चन का आंसर दे पाते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में करके बताइए। चलिए शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन ये रहा। आज का पहला क्वेश्चन कह रहा है कि वर्गीकरण के जनक कौन है। आपको बताना है कि वर्गीकरण के जनक कौन है। ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आप सभी इसका आंसर दे सकते हैं। ठीक है, पहला आंसर दिया है लीनियस को दिया है, अरस्तु है, विटेकर है कि थियोफ्रेस्टस है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कैरोलस लीनियस। आइए आज के दूसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है साथियों कि भारतीय पारिस्थितिक विज्ञान के जनक कौन है। आपको बताना है भारतीय पारिस्थितिक विज्ञान के जनक कौन है। क्या ई जे बटलर हैं, क्या आर मिश्रा है, क्या कैरोलस लीनियस है, क्या हरगोविंद है। ठीक है साथियों, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आर मिश्रा। आइए आज के अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कवक विज्ञान के जनक कौन है। आपको बताना है कि कवक विज्ञान के जनक कौन है। क्या ओ पी अयंगर है, क्या मिचेली है, क्या अलेक्जेंडर फ्लेमिंग है, कि एडवर्ड जेनर है। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मिचेली। क्लियर है। आइए आज के अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रतिजैविक के जनक कौन है। आपको बताना है कि प्रतिजैविक के जनक कौन है। क्या एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक है, क्या रॉबर्ट कोच है, स्टैनले है कि अलेक्जेंडर फ्लेमिंग है। तो साथियों इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। आइए आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आज का जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कह रहा है कि प्रतिरक्षा विज्ञान के जनक कौन है। आपको बताना है प्रतिरक्षा विज्ञान के जनक कौन है। क्या एडवर्ड जेनर है, क्या स्टेफन हेल्स हैं, क्या पंचानन माहेश्वरी है कि वेडसन है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एडवर्ड जेनर। ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आज का जो अगला क्वेश्चन है, आनुवंशिकी विज्ञान के जनक कौन है। छठवां क्वेश्चन कह रहा है आनुवंशिकी विज्ञान के जनक कौन है। क्या एंडरसन है, क्या एंडरसन साहब हैं, क्या पॉल बर्ग हैं, क्या थॉमस एडिसन है कि गाल्टन है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पॉल बर्ग। ठीक है, आइए आज के सातवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सातवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि आयुर्वेद के जनक कौन है। आपको बताना है आयुर्वेद के जनक कौन है। क्या विलियम हार्वे हैं, हैनीमैन है, जोनास साल्क है कि चारक हैं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा चार आँख हो जाएगा। क्या हो जाएगा साथियों? चार आँख हो जाएगा। आइए आज के आठवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आठवां क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है कि होम्योपैथी के जनक कौन है? होम्योपैथी के जनक कौन है? क्या बीरबल साहनी है? क्या रुडोल्फ विर्चोव है? क्या हैनीमैन है? क्या विलियम हार्वे है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों वो हो जाएगा हैनीमैन हो जाएगा। आइए आज के नौवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आज का जो नौवां क्वेश्चन है वो कह रहा है कि पोलियो टीका के जनक कौन है? पोलियो टीका के जनक कौन है? क्या जोनास साल्क हैं, नॉर्मन ई बारलोग हैं, क्या स्वामीनाथन है, क्या एच जी मूलर साहब हैं? तो नौवें क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा साथियों जोनास साल्क हो जाएगा। ठीक है, आइए आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आज का जो अगला क्वेश्चन है वो कह रहा है कि एंडोक्राइनोलॉजी के जनक कौन है? हमको बताना है एंडोक्राइनोलॉजी के जनक कौन है। क्या थॉमस एडिसन साहब है, क्या गाल्टन साहब है, क्या एंडरसन है और क्या रॉबर्ट कोच है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा थॉमस एडिसन। ठीक है, आइए आज के अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है कि भारतीय भ्रूण विज्ञान के जनक कौन है? ठीक है, तो इसका जो पहला है वो है ग्रेगर जॉन मेंडल, पंचानन माहेश्वरी, तीसरा है बेटसन और चौथा है टी एच मार्गन। साथियों तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पंचानन माहेश्वरी। ठीक है साथियों, आइए आज के बारहवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आज का बारहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है? बारहवां क्वेश्चन कह रहा है कि जीन चिकित्सा या जीन थेरेपी के जनक कौन है? जीन चिकित्सा या जीन थेरेपी के जनक कौन है? क्या पॉल बर्ग साहब हैं, क्या एंडरसन है, थॉमस एडिसन है, क्या गाल्टन है? बारहवें क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एंडरसन। ठीक है साथियों, आइए तेरहवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तेरहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है? तेरहवां क्वेश्चन हमको कह रहा है कि हरित क्रांति के जनक कौन है? हमको बताना है हरित क्रांति के जनक कौन है। क्या ई जे बटलर है, क्या ई जे बटलर है, क्या हिप्पोक्रेट्स हैं, क्या टी एच मॉर्गन है, क्या नॉर्मन ई बारलोग है? तो तेरहवें का साथियों जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा नॉर्मन ई बारलोग हो जाएगा। ठीक है, आइए चौदहवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चौदहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है पादप कार्यकी के जनक कौन है? पादप कार्यकी के जनक कौन है? तो साथियों क्या माइकिली हैं, आपको बताना है क्या माइकेली हैं, क्या स्टीफन हेल्स हैं, एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक हैं कि लुइस पास्चर है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों वो हो जाएगा स्टीफन हेल्स हो जाएगा। ठीक है, आइए आज के पंद्रहवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पंद्रहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है साथियों, कह रहा है कि भारतीय ब्रायोलॉजी के जनक कौन है? भारतीय ब्रायोलॉजी के जनक कौन है? तो बताना है आपको। ठीक है, पहला क्वेश्चन कह रहा है रामदेव मिश्रा है। कौन है भाई? रामदेव मिश्रा है, एस आर कश्यप हैं, ओ ए आयंगर हैं या बटलर हैं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एस आर कश्यप हो जाएगा। ठीक है साथियों, आइए आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, यानी सोलहवें क्वेश्चन की तरफ। सोलहवां क्वेश्चन है, आधुनिक जीवाणु विज्ञान के जनक कौन है? आधुनिक जीवाणु विज्ञान के जनक कौन है? पहला आंसर कह रहा है क्या एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक है, क्या लुइस पास्चर है, क्या स्टैनले है या इनमें से कोई नहीं है। तो साथियों जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा लुइस पास्चर। ठीक है, आइए आज के सत्रहवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सत्रहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है? सत्रहवां क्वेश्चन कह रहा है कि वर्गिकीय के पिता कौन है? आपको बताना है वर्गिकीय के पिता कौन है। क्या कैरोलस लीनियस है, क्या विटेकर साहब हैं, क्या कोपलैंड है, क्या हेकल है। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा कैरोलस लीनियस। आइए आज के अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है फादर ऑफ साइटोलॉजी, ठीक है, यानी कोशिका विज्ञान के जनक कौन है? क्या रॉबर्ट ब्राउन है, क्या रॉबर्ट हुक है, क्या रॉबर्ट कोच है या रॉबर्टन साहब है, रॉबर्टसन साहब है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों वो हो जाएगा रॉबर्ट हुक। आइए आज के उन्नीसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। उन्नीसवां कह रहा है कि father of DNA finger printing, father of DNA finger printing. तो इसका पहला है एलेक्स जेफरी साहब हैं, बटलर साहब हैं, पॉल बर्ग हैं या इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ these है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एलेक्स जेफरी। ठीक है साथियों, आइए आज के अंतिम और लास्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये है कि फादर ऑफ एटीपी साइकिल, जो एटीपी चक्र के पिता कौन है? आपको बताना है क्या एच जी मूलर साहब हैं, आपको बताना है ह्यूगो डिवरीज साहब हैं, क्या लिपमैन साहब हैं, क्या एडवर्ड जेनर हैं। तो साथियों जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा लिपमैन साहब हो जाएंगे। ठीक है, तो ये आज आपके सामने 20 के बीसों क्वेश्चंस रहे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जिससे कि हमारा वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे और target Biology को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद साथियों।